Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे केंद्रीय सशस्त्र पुलिस फोर्स न्यू रिक्रूटमेंट 2023 के बारे में, जिसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम CAPF new recruitment 2023 details देखेंगे। अगर हम डिपार्टमेंट नेम की बात करें तो हमारा डिपार्टमेंट नेम CAPF यानी सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स की तरफ से वैकेंसी निकाली जाएगी। अगर हम पोस्ट नेम की बात करें तो हमारा post name Assam rifle, BSF, CISF, CRPF, ITBP and SSB के पदों के लिए भर्ती निकाली जाएगी। अगर हम टोटल टोटल वैकेंसी की बात करें तो हमारा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी तिरासी हज़ार एक सौ सत्ताईस पदों के लिए भर्ती निकाली जाएगी। अगर हम मोड ऑफ एप्लीकेशन की बात करें तो हमारा mode of application online mode रखा जाएगा, यानी सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन ही आवेदन कर पाएंगे। अगर हम CAPF new recruitment 2023 total vacancies की अगर हम बात करें तो हमारा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी, अगर हम असम राइफल्स की बात करें तो असम राइफल के लिए एक हज़ार छः सौ छियासठ वैकेंसी रखी गई है। अगर हम बीएसएफ की बात करें तो बीएसएफ के लिए एक हज़ार नौ सौ उन्नीस हज़ार नौ सौ सतासी वैकेंसी रखी गई है। अगर हम सीआईएसएफ की बात करें तो सीआईएसएफ के लिए उन्नीस हज़ार चार सौ पचहत्तर वैकेंसी रखी गई है। अगर हम सीआरपीएफ की बात करें तो सीआरपीएफ के लिए उनतीस हज़ार दो सौ तिरासी वैकेंसी रखी गई है। अगर हम आईटीबीपी की बात करें तो आईटीबीपी के लिए चार हज़ार चार सौ तिरालीस वैकेंसी रखी गई है। अगर हम एसएसबी की बात करें तो एसएसबी के लिए आठ सौ सतासी वैकेंसी रखी गई है। अगर हम CAPF force recruitment 2023 eligibility for vacancies की बात करें तो अगर हम सबसे पहले एज लिमिट की बात करेंगे तो हमारा एज लिमिट, अगर हम मिनिमम एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज लिमिट 18 साल से लेकर अगर हम मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो मैक्सिमम एज लिमिट 25 साल तक रखा गया है, यानी 18 साल से लेकर 25 साल तक के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एज रिलैक्सेशन भी आपको दिया जाएगा गवर्नमेंट के रूल के अकॉर्डिंग। अगर हम ओबीसी कैंडिडेट की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन साल की छूट दी जाएगी। अगर हम एससी एसटी कैंडिडेट की बात करें तो एससी एसटी कैंडिडेट के लिए पाँच साल की छूट दी जा सकती है। अगर हम CAPF new recruitment 2023 application fees की अगर हम बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को सौ रुपये की फ़ीस पे करनी है। अगर हम एससी एसटी कैंडिडेट की बात करें तो SC ST and female candidate को कोई भी पैसा नहीं देना है, यानी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को सौ रुपये की फ़ीस पे करनी है। अगर हम CAPF new recruitment 2023 selection process की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमें रिटन एग्जामिनेशन देना है, उसके बाद हमारा पीईटी पीएसटी किया जाएगा। उसके बाद हमारा मेडिकल एग्जामिनेशन किया जाएगा। उसके बाद हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। उसके बाद हमारा फाइनल मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। अगर हम CAPF new recruitment 2023 exam pattern की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम टाइम की बात करेंगे, टाइम ड्यूरेशन की, तो हमारा 60 मिनट्स टाइम ड्यूरेशन दिया जाएगा। अगर हम नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो नेगेटिव मार्किंग 0.50 हमें दिया जाएगा। अगर हम सब्जेक्ट की बात करें तो सबसे पहले हम पार्ट ए की बात करेंगे तो पार्ट ए में जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स के लिए। उसके बाद हमें पार्ट बी की बात करेंगे तो पार्ट बी में general knowledge and general awareness के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स के लिए। उसके बाद पार्ट सी हमें दिया जाएगा। पार्ट सी में एलिमेंट्री मैथमेटिक्स के क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे, 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स के लिए। उसके बाद हमें पार्ट डी देखने को मिल जाएगा, इंग्लिश एंड हिंदी कोई सा भी हमें एक सिलेक्ट कर लेना है, 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स के लिए। अगर हम टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो 80 क्वेश्चन दिया जाएगा 160 मार्क्स के लिए। अगर हम CAPF new recruitment 2023 physical eligibility details की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम हाइट की बात करेंगे तो जनरल ओबीसी एससी कैंडिडेट के लिए, मेल कैंडिडेट के लिए 170 सेंटीमीटर हाइट रखा गया है। अगर हम फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट के लिए 157 सेंटीमीटर हाइट रखा गया है। अगर हम एसटी कैंडिडेट की बात करें तो एसटी कैंडिडेट के लिए 162.5 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो 150 सेंटीमीटर रखा गया है। अगर हम ST candidate north east candidate के लिए बात करें तो नॉर्थ ईस्ट के लिए 160 सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट के लिए। अगर हम फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट के लिए वन वन फोर्टी सेवन सेंटीमीटर रखा गया है। अगर आप भी इस फॉर्म के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा और जब भी इसकी कोई नई अपडेट आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।